नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। So India China stand off के चलते भारत के द्वारा चाइनीज़ कंपनीज के ऊपर जो क्लैंप डाउन है वो कंटिन्यू हो रहा है और यहाँ पर 175 FDI proposals from China have been put on hold in the latest clamp down by India, right? So इस वीडियो में हम बात करेंगे बेसिकली ये जो प्रपोजल्स हैं किन नियमों के अनुसार यहाँ पे होल्ड पे डाले गए हैं। एट द सेम टाइम ये भी बात करेंगे कि कौन सी कौन सी ऐसी कंपनीज हैं जिनको कि इन प्रपोजल्स की वजह से नुकसान झेलना पड़ सकता है। सो आइए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप जो कि गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, इसके थ्रू आप घर बैठकर या फिर कहीं पर भी UPSC IAS की परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। इसके लिए स्मार्ट कोर्स उपलब्ध है। एट द सेम टाइम इस पर ई एम आई ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं, सो प्लीज़ जाइए, ऐप को डाउनलोड कीजिए और कोर्स का फ़ायदा उठाइए। Right, so before we start थोड़े से बेसिक्स को समझ लेते हैं। बेसिकली भारत में FDI को दो रूट्स के थ्रू परमिट किया जाता है। जो पहला रास्ता है उसको ऑटोमेटिक मोड कहा जाता है या फिर ऑटोमेटिक रूट कहा जाता है, जिसके थ्रू कंपनीज को भारत में प्रवेश करने के लिए अप्रूवल की ज़रूरत नहीं पड़ती, do not need an approval. दूसरा रास्ता जो आता है वो आता है गवर्नमेंट रूट, यानी कि एज द नेम सेज यहाँ पर आपको क्लियरेंस या फिर अप्रूवल चाहिए पड़ती है फ्रॉम द सेंट्रल गवर्नमेंट। ये जो बेसिकली पॉलिसी चल रही थी, इस पॉलिसी में एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट था, वो ये था कि कोई भी अगर FDI पाकिस्तान या बांग्लादेश से आ रही है, ठीक है, सो उसमें गवर्नमेंट रूट ही लागू होगा। उसमें भले वो सेक्टर ऑटोमेटिक रूट के लिए बाकी कंट्रीज़ के लिए अवेलेबल हो, लेकिन अगर पाकिस्तान और बांग्लादेश से आ रही है सो उसके चलते जो गवर्नमेंट रूट है वही यहाँ पर लागू किया जाएगा, राइट। लेकिन इसमें क्या हुआ, अप्रैल 21 की बात है जब भारत ने नए नियम अनु-, जो अनाउंस किए थे FDI पॉलिसी को लेकर, और ये बेसिकली नियम अनाउंस किए गए थे to impact the investments from China amid the COVID nineteen lockdown. So ये जो रिवाइज्ड FDI पॉलिसी अनाउंस की गई थी by the department for promotion of industry and internal trade, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर आता है, इसने यहाँ पर नए नियमों के अनुसार आपको बेसिकली ये समझना है कि अब कोई भी अगर देश है जिसका लैंड बॉर्डर इंडिया से लगता है, या फिर उस पर्टिकुलर देश का कोई भी सिटीज़न है जो कि इस कंट्री में इन्वेस्ट करना चाहता है, he can invest only under the government route. So ये यहाँ पर क्लैंप डाउन था। सो इस केस में क्योंकि चाइना का बॉर्डर भी इंडिया के साथ लगता है, जिसकी वजह से ये नए नियमों के अनुसार पाकिस्तान बांग्लादेश के साथ चाइना भी इस पर्टिकुलर रूट के अंडर अब आ जाएगी, जिसकी वजह से चाइना की जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उनके ऊपर काफ़ी भारी प्रभाव पड़ सकता था। सो जब ही, जैसे ही ये मूव अनाउंस किया गया था, उसी समय चाइना के द्वारा कई सारे जो बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं, अलीबाबा, टेंसेंट, जाओमी, इन कंपनीज ने हमारी भारत की कई सारी स्टार्टअप कंपनीज में पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है, such as Paytm, Ola, Big Basket, Byju, Dream Eleven, Make My Trip, Swiggy, right.
इन सभी कंपनीज में जो पैसे का निवेश था इसके ऊपर काफ़ी भारी प्रभाव पड़ा था। एट द सेम टाइम यहाँ पर जो मर्जर और एक्विजिशन को लेके सिनेरियो है इसके ऊपर भी प्रभाव पड़ा था because of the new rules, right. यहाँ पर साथ ही में अगर आप देखें China का जो सबसे ज़्यादा एक्टिविटी है भारत में वो स्टार्टअप स्पेस के अंडर ही आता है। इसमें जो चाइनीज़ कंपनीज बेसिकली इन्वेस्ट कर रही थी वो कई सारे सेक्टर्स में इन्वेस्ट कर रही थी। ई कॉमर्स हुआ, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी हुआ, मीडिया हुआ, सोशल मीडिया हुआ, एग्रीगेशन सर्विसेज हुआ, लॉजिस्टिक्स हुआ, इन सभी सेक्टर्स में इम्पैक्ट पड़ा है। अगर आप देखें जो इंडियन यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स हैं, यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स यानी कि ऐसे स्टार्टअप्स जिनकी वैल्यूएशन वन बिलियन से ज़्यादा है, इसमें अगर आप देखें आधे से ज़्यादा इंडियन यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स में चाइनीज़ इन्वेस्टर थे, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा जो रूल्स थे वो China की इन्वेस्टमेंट्स पे प्रभाव डाल सकते थे। यहाँ पर बेसिकली इसी क्लैंप डाउन में आगे बढ़ते बढ़ते, सो सबसे पहले अप्रैल में किया, उसके बाद जुलाई उन्नीस दो हज़ार बीस में भी क्लैंप डाउन किया गया था, जब यहाँ पर बेसिकली चाइनीज़ कंपनीज, कुछ ऐसी कंपनीज आइडेंटिफाई की गई थी भारतीय सरकार के द्वारा जिनके लिंक्स China की आर्मी के साथ हैं, पीपल्स लिबरेशन आर्मी के साथ हैं। और ये India ने इसलिए किया था बिकॉज उस समय दुनिया भर में कई सारी कंट्रीज़, यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया भी इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा सतर्क हो चुकी थी और ये मेनली हुवाई के ऑपरेशंस को लेकर सतर्क थी कि हम जब तक इस चीज़ की क्लैरिटी नहीं मिल जाती कि हुवाई के जो लिंक्स हैं वो चाइनाज आर्मी के साथ नहीं हैं, तब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे। अब जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई है, जो कि कल ही की बात है, China के FDI proposals from Great Wall Motors, Foton, they await security clearance. इसके बारे में बात करेंगे यहाँ पर। सो, सभी के सभी FDI proposals from Chinese entities they have been put on hold because they are awaiting security clearance from the Ministry of Home Affairs. So जब तक गृह मंत्रालय के द्वारा यहाँ पे क्लियरेंस नहीं दिया जाएगा, चाइनीज़ एंटिटीज़ ये वाली India में निवेश नहीं कर पाएंगी। कौन सी कौन सी बड़ी कंपनीज हैं यहाँ पर? वैसे तो आपको मैंने बताया 175 कंपनीज हैं जिनके ऊपर जो FDI प्रपोजल्स हैं क्लियरेंस का बेसिकली जब तक वेटिंग चल रहा है, लेकिन जो बड़ी कंपनीज हैं वो आती हैं China की ग्रेट वॉल मोटर्स, ये वाली कंपनी, पेट्रोकेमिकल की काफ़ी बड़ी कंपनी है हेंगली, ठीक है, एंड फोटॉन China, ये तीन बड़ी कंपनीज हैं जिसको यहाँ पर होल्ड पे डाल दिया गया है। जो Great Wall Motors company limited है China की 1984 में बनाई गई कंपनी है और China में काफ़ी बड़ा ब्रांड है ये when it comes to SUVs का प्रोडक्शन। सिमिलरली जो आपका फोटॉन ग्रुप है ये भी बड़े-बड़े यहाँ पे व्हीकल्स बनाता है which includes trucks, buses and SUV vehicles. So ये दोनों कंपनीज China बेस्ड हैं और ये दोनों कंपनीज रिसेंटली भारत में आने की बात चल रही थी। अगर हम ग्रेट वॉल मोटर्स की बात करें, इन्होंने जनरल मोटर्स की तालेगांव फैक्ट्री जो कि पुणे के पास लोकेटेड है, इसको एक्वायर किया था जनवरी में, just before the lockdown. Already बातचीत हो चुकी थी कितने में एक्वायर करना है, कैसे एक्वायर करना है, लेकिन इसको यहाँ पे होल्ड पे डाल दिया गया है। वहीं पे अगर हम बात करें जो दूसरी कंपनी है फोटॉन, फोटॉन ने भी एक इलेक्ट्रिक बस मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर दी थी पुणे में और इन्होंने 500 करोड़ का निवेश करना था भारत में, लेकिन भारत ने यहाँ पर एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टेप लेते हुए इस कंपनी के भी निवेश को यहाँ पर होल्ड पे डाल दिया है until the security clearance is given to this.
सो बेसिकली ओवरऑल अगर आप देखें, ये एक गवर्नमेंट ऑफिशियल का ही कहना है कि as many as 175 such proposals are pending for approval, और ये हम जो कर रहे हैं नए नियमों के अनुसार कर रहे हैं। यहाँ पर साथ ही में ये भी बताया गया है कि किन किन चीज़ों के ऊपर चेकिंग की जा रही है। सो सबसे पहले तो इवन दो जब कोई भी कंपनी भारत में निवेश करती है तो वो एक डिटेल्ड रिव्यू देती है of the names of promoters, owners, directors, ठीक है, एक सेल्फ डिक्लेरेशन दिया जाता है। लेकिन सेल्फ डिक्लेरेशन के बावजूद यहाँ पर बिकॉज हम काफ़ी सतर्क हो चुके हैं Bharat, specially after the border China border stand off के बाद, सो यहाँ पर हम एक और रिव्यू कर रहे हैं जिसमें कि नेशनल रिस्क असेसमेंट को रिव्यू किया जाएगा, ठीक है। जब तक ये चीज़ क्लियर नहीं होती है कि यहाँ पर रिस्क बिल्कुल नहीं है, तब तक ये प्रपोजल को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। सो चा-, चाइना को लेकर इंडिया काफ़ी ज़्यादा सतर्क हो चुका है। एट द सेम टाइम अगर आप देखें यहाँ पर 17 sectors which include defence, telecom and pharmaceuticals, they will need government approval if any company from abroad wants to invest 17%, wants to invest 10% और मोर, ठीक है। साथ ही में जो फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट्स हैं, एफ आई यूज़, उनको भी यहाँ पे काम पे लगा दिया गया है और इनके द्वारा जो इनपुट्स हैं इनको भी कंसिडरेशन में लिया जाएगा, स्पेशली ऐसे सेक्टर्स में जहाँ पर गवर्नमेंट अप्रूवल की ज़रूरत है। सो एफ आई यूज़ हैं, ये अक्सर चेक करते हैं कि किसी तरह का लिंक मनी लॉन्ड्रिंग के साथ तो नहीं है, किसी तरह का लिंक टेररिज्म के साथ तो नहीं है। इन सब चीज़ों की चेकिंग होने के बाद ही यहाँ पर निवेश करवाया जाएगा। जाते जाते सबसे ज़्यादा जो चौंकाने वाली बात ये आती है कि यहाँ पर अगर आप देखें जो 175 प्रपोजल्स हैं, इसमें सबसे बड़े प्रपोजल्स ग्रेट वॉल मोटर का है और फोटोन चाइना का है, जो कि ऑटोमोबाइल सेक्टर को बिलोंग करती हैं। अब हैरानी वाली बात ये आती है कि बाकी देशों के लिए ये ऑटोमेटिक रूट पर आता है, ऑटोमेटिक अप्रूवल रूट पर आता है, लेकिन किसी भी तरह की FDI from China now needs government clearance. So the government is very very clear कि हम चाइनीज़ निवेश को किस तरीके से देख रहे हैं, राइट। एंड यहाँ पर आई थिंक ये स्टेप काफ़ी सही भी है बाय द गवर्नमेंट। इसी के थ्रू हम अपने आत्मनिर्भरता के लक्ष्य की तरफ और तेज़ी से बढ़ पाएंगे। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.